क्रिकेट की दुनिया यानी GAME OF CRICKET में आपका स्वागत है। भारत और वेस्टइंडीज के बीच खेला गया तीसरा मुकाबला टीम इंडिया ने शानदार अंदाज में जीत लिया और सीरीज को 2-1 से अपने नाम कर लिया। 200 रन की भारी भरकम जीत भारतीय टीम को मिली और वो भी उस मैच में जिसमें करो या मरो की सिचुएशन थी। अब इस जीत के साथ ही राहुल द्रविड़ ने ऐलान भी कर दिया है कि अब इसके बाद कोई प्रयोग नहीं होगा, यानी कि अब आगे एशिया कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में वही टीम खेलेगी जो कि वर्ल्ड कप में होगी। और 5 खिलाड़ियों ने यहां पर वर्ल्ड कप के लिए दावा ठोक दिया। टीम में जगह उनकी अब पक्की नजर आ रही है। तो दिखाते हैं, बताते हैं आपको क्या क्या कहा राहुल द्रविड़ ने, कौन है वो 5 खिलाड़ी, क्या किया उन्होंने कारनामा, सब बताएंगे आपको। आप इस वीडियो को शेयर करें और उन पांचों नामों पर अपनी राय जरूर दें। तो वेस्टइंडीज सीरीज में कुछ खिलाड़ी नए खोजे गए हैं जबकि कुछ पुराने खिलाड़ी हैं जो नहीं खेल पा रहे थे। फाइनली उन्होंने भी कुछ करके दिखाया है। तस्वीर अब साफ हो गई है। पांचों नाम आपको बता दें। पहला नाम है ईशान किशन। जी हां, ईशान किशन ने ताबड़तोड़ तीनों वनडे मैचों में 50 लगाई और तीसरे मैच में तो धमाकेदार 77 रन बनाए और इस पूरी सीरीज में 61 की औसत से 184 रन उन्होंने बनाए, जिसमें 5 गगनचुंबी छक्के शामिल थे और इस सीरीज में बेस्ट स्कोर भी उन्हीं का रहा। यानी कि ईशान किशन ने इस सीरीज में खुद को स्थापित कर लिया है और टीम इंडिया में वर्ल्ड कप के लिए सबसे बड़ा दावा ठोक दिया और बतौर ओपनर भी ईशान किशन ने यहां पर दावा ठोक दिया है, जो कि दूसरे खिलाड़ियों के लिए थोड़ा सा मुश्किल भरा हो सकता है। दूसरा नाम है शुभमन गिल। जी हां, शुभमन गिल भले इस मैच में शतक से चूक गए, लेकिन शुभमन ने 85 रन बनाए और इस सीरीज में 126 रन बनाए। हालांकि शुरुआती मैचों में वो चल नहीं पाए, टेस्ट मैचों में भी चल नहीं पा रहे थे, लिहाजा उन पर शक खड़ा होने लगा था। उन्हें लेकर कहा जाने लगा था कि अब शायद उन्हें वर्ल्ड कप स्क्वाड में जगह नहीं मिलेगी, लेकिन यहां पर शुभमन गिल ने खुद को रीइन्वेंट किया और यहां पर बड़ी पारी खेलकर मैन ऑफ the match बनकर जता दिया, दिखा दिया कि वो सबसे बड़े ओपनर अभी भी टीम इंडिया के लिए बने हुए हैं और गिल ने भी अपनी जगह बिल्कुल पक्की कर ली है। तीसरा नाम संजू सैमसन, जो कि चौथे नंबर की समस्या को खत्म कर सकते हैं। जी हां, सीरीज के आखिरी 2 मैचों में बतौर बल्लेबाज सैमसन को यहां पर खेलने का मौका मिला। हालांकि दूसरे मैच में तो सिर्फ 9 ही रन बना पाए, लेकिन तीसरे मैच में संजू सैमसन नंबर 4 पर बल्लेबाजी के लिए आए, 41 बॉल पर 51 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेल दी और इस दौरान 4 बड़े छक्के संजू सैमसन ने लगाए और संजू की इस पारी ने उन्हें दिखा दिया, बता दिया कि आगे भी उन्हें अगर मौका मिलता है तो भारतीय टीम की नंबर 4 की समस्या को पूरी तरह से खत्म कर सकते हैं और संजू सैमसन भी वर्ल्ड कप में बड़े खिलाड़ी साबित हो सकते हैं। उन्हें भी अब वर्ल्ड कप में मौका मिल सकता है। यहां पर संजू ने दिखा दिया है, बता दिया है। चौथा नाम है हार्दिक पांड्या। जी हां, इस साल हार्दिक पांड्या का बल्ला चल नहीं पा रहा था। यहां वनडे मैचों में भी उनके बल्ले ने कुछ खास किया नहीं था, गेंदबाजी भी कुछ कर नहीं पा रहे थे, लेकिन यहां तीसरे वनडे मैच में आतिशी तूफानी धमाकेदार पारी खेलकर हार्दिक पांड्या ने एक बार फिर से अपने आलोचकों का मुंह बंद कर दिया है। सिर्फ 52 बॉल में 70 रनों की not out तूफानी पारी खेली, टीम इंडिया को 350 के पार पहुंचाया और ऊपर से कप्तानी बिल्कुल जबरदस्त की और हार्दिक पांड्या ने दिखा दिया कि वो अभी चुके नहीं है, उनकी टीम में जगह बिल्कुल पक्की है। और हार्दिक पांड्या ने भी साफ साफ जता दिया, दिखा दिया कि उनकी जगह किसी और को लेने के बारे में सोचना भी नहीं है, यानी कि पांड्या ने भी अपनी जगह बिल्कुल पक्की करी है। पांचवा नाम कुलदीप यादव। जी हां, कुलदीप यादव भी ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने लगातार 3 मैचों में धमाकेदार खेल दिखाया और सबसे बड़ी बात, युजवेंद्र चहल को इस पूरी सीरीज में मौका ही नहीं दिया गया, यानी कि साफ है कि कुलदीप यादव ही अब टीम मैनेजमेंट के रडार पर है, टीम मैनेजमेंट उनको ही खिलाना चाहता है, इसीलिए कुलदीप को लगातार मौके भी दिए गए हैं और कुलदीप ने भी खुद को यहां पर रीइन्वेंट किया, लगातार बेहतरीन गेंदबाजी की और वर्ल्ड कप में भी अब कुलदीप यादव ही खेलेंगे। कुलदीप ही रविंद्र जडेजा के साथ दूसरे स्पिन बॉलिंग ऑप्शन होंगे, ये कंफर्म हो चुका है, तय हो चुका है। और हो सकता है तो यहां तक खबर है कि युजवेंद्र चहल को वर्ल्ड कप के स्क्वाड में ही जगह ना मिले, कुलदीप यादव ही वहां पर शामिल होंगे। अब हालांकि यहां पर शार्दुल ठाकुर ने भी पूरी सीरीज में 8 विकेट झटके शानदार गेंदबाजी की, पेस अटैक में उन्होंने तूफानी भूमिका निभाई और ऊपर से वो बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, लिहाजा छठे खिलाड़ी शार्दुल भी कहे जा सकते हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप टीम में अपनी जगह पक्की कर ली है, खुद को यहां पर साफ साफ साबित कर दिया है। तो कुल मिलाकर जो यहां वनडे सीरीज में राहुल द्रविड़ ने प्रयोग किए थे उसे लेकर राहुल द्रविड़ ने अपना बयान भी दिया। द्रविड़ ने कहा है कि इस सीरीज के बाद अब आगे प्रयोग नहीं होंगे, क्योंकि अब आगे एशिया कप खेलना है जिसमें जीतना जरूरी है और वहीं उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के साथ वनडे सीरीज होगी और उसके बाद सीधे वर्ल्ड कप ही खेला जाएगा। यानी कि अब टीम इंडिया आगे से कोई प्रयोग करने वाली नहीं है और पूरी तरह से कंफर्म वही टीम आगे के मैचों में खेलेगी जो वर्ल्ड कप में नजर आएगी। और राहुल द्रविड़ ने इसे लेकर साफ संकेत दे दिए, साफ साफ अपनी बात कह दी है। तो आपका इन 5 खिलाड़ियों पर क्या कहना है? क्या वाकई में अब इनकी जगह बिल्कुल पक्की है वर्ल्ड कप के लिए या फिर कुछ और if and but अभी बचा हुआ है? आप क्या मानते हैं, आप क्या जानते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को शेयर भी करें। तो वर्ल्ड कप को कुछ ही महीने बचे हैं, हालांकि उससे पहले एशिया कप भी होगा, मगर टीम इंडिया का पूरा फोकस वर्ल्ड कप पर ही है और इसी को लेकर वेस्टइंडीज सीरीज में प्रयोग भी किए गए। अब बड़ी खबर यह है कि कुछ खिलाड़ियों का पत्ता वर्ल्ड कप की टीम से, स्क्वाड से ही साफ हो गया। हालात यह है कि कंफर्म सीट रखने वाले जिनकी जगह बिल्कुल पक्की हो चुकी थी वो भी टीम से बाहर होने वाले और ऐसे 5 बड़े नाम है। हालांकि छठा नाम भी यहाँ पर बड़ा दिग्गज है, हैरानी भरा वो नाम हो सकता है जो कि रडार पर आ गया। पहले नंबर पर है ओपनिंग जोड़ी। जी हां, वर्ल्ड कप को लेकर भारत की ओपनिंग जोड़ी अब तक तय मानी जा रही थी, मगर अब ये बदलने वाली है या कहें कि बदलना तय हो गया है, कंफर्म हो गया है। ROHIT SHARMA कप्तान है, लिहाजा वो तो खेलेंगे, लेकिन उनके जोड़ीदार शुभमन गिल वर्ल्ड कप से बाहर हो सकते हैं। जी हां, ये बड़ी खबर है, लेकिन टीम मैनेजमेंट इस दिशा में अब सोचने लगा है क्योंकि उन्हें यहां पर विकल्प मिल गया और वो विकल्प है ईशान किशन। ईशान किशन ने वेस्टइंडीज के खिलाफ 2 वनडे मैचों में मुश्किल पिच पर दोनों बार अर्धशतक लगाया, जबकि गिल दोनों ही बार फेल रहे। और यही नहीं, गिल टेस्ट मैचों में भी लगातार फेल ही हुए हैं और ऐसे में गिल का पत्ता साफ होने वाला है। बाएं हाथ के ओपनर ईशान किशन की एंट्री होगी जो कि यहां पर एक्स फैक्टर साबित हो सकते हैं। हालांकि तीसरे वनडे मैच में देखना बाकी होगा और उसके बाद गिल की छुट्टी हो जाएगी।
वर्ल्ड कप स्क्वाड से बाहर होने वाले दूसरे खिलाड़ी हैं सूर्य कुमार यादव। जी हां, सूर्या को हद से ज्यादा मौके दिए जा चुके हैं, मगर वनडे मैचों में सूर्या फुस हैं, फेल हैं और ऐसा लगता है कि सूर्या को सिर्फ बल्ला घुमाना आता है, टिक्कर खेलना आता ही नहीं। इसीलिए तो वही सूर्या T20 के बादशाह हैं, लेकिन वनडे और टेस्ट मैचों में फेल हैं। तो पहले भी सूर्या फेल थे और अब तो यहाँ वेस्टइंडीज के खिलाफ लगातार 2 वनडे मैचों में बड़े मौके मिलने के बाद भी फेल हो चुके हैं। और अब तक के करियर को देखें तो 25 वनडे मैचों की 23 पारियां वो खेल चुके हैं और औसत है सिर्फ 23 का रन बनाए हैं, सिर्फ 476, यानी कि पूरी तरह से पूरे वनडे करियर में फेल हैं। लिहाजा सूर्या को अब आगे मौका नहीं मिलेगा। तीसरे वनडे में भी मौका मिलने की संभावना नहीं के बराबर है। हालांकि वहां किसी वजह से मौका मिल भी जाता है तो वहां भी सूर्या का फेल होना था और फिर आगे कभी भी सूर्या को वनडे टीम में जगह नहीं मिलेगी और 33 साल के सूर्या का वनडे करियर यहीं पर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। टीम से बाहर होने वाले तीसरे खिलाड़ी होंगे उमरान मलिक। जी हां, उमरान को भी 2 वनडे मैचों में मौका दिया गया, मगर उमरान अपनी छाप छोड़ना तो दूर, सामान्य गेंदबाजी तक नहीं कर पाए, जबकि बाकी बॉलर 4 या फिर 5 की औसत से रन बना रहे थे, तो वहीं पर उमरान ने 9 की औसत से रन लुटाए और ऊपर से कोई विकेट भी नहीं लिया और कोई इंपैक्ट उमरान का दिखाई नहीं। अब वैसे भी बुमराह, शमी और सिराज की वापसी होने वाली है तो उमरान के लिए रास्ते वैसे ही बंद हो जाते हैं, लेकिन यहां पर तो अब पूरी तरह से उमरान ने अपने पैरों में कुल्हाड़ी मार दी है। उमरान का पत्ता साफ हो गया और तीसरे वनडे मैच में भी उमरान को टीम में जगह नहीं मिलने वाली है। वर्ल्ड कप का ख्वाब तो उमरान को अब भूल जाना चाहिए। वर्ल्ड कप टीम से बाहर होने वाले चौथे खिलाड़ी होंगे युजवेंद्र चहल। जी हां, ये नाम हैरानी भरा है। चहल तो बिना खेले ही टीम से बाहर हो जाएंगे क्योंकि कुलदीप यादव अच्छा कर रहे हैं। अब वर्ल्ड कप स्क्वाड में सिर्फ एक ही कलाई का स्पिनर रखा जाएगा और वो कुलदीप यादव होंगे। ये कुलदीप ने अपनी बॉलिंग से कंफर्म करा लिया और वैसे भी जब दूसरे वनडे मैच में सबको मौका दिया गया तो वहां पर भी चहल को मौका नहीं दिया गया, चहल टीम में नहीं थे। यानी कि युजवेंद्र चहल अब टीम इंडिया की प्लानिंग में ही नहीं है, ये कंफर्म हो गया है। लिहाजा अब आगे चहल नहीं सिर्फ कुलदीप खेलेंगे और चहल बिना खेले बिना आजमाए ही वर्ल्ड कप से बाहर हो गए, उन्हें वर्ल्ड कप स्क्वाड तक में जगह नहीं मिलेगी। पांचवें खिलाड़ी की बात करें तो वो हैं अक्षर पटेल। जी हां, अक्षर पटेल को भी दूसरे वनडे में मौका दिया गया, चौथे नंबर पर बैटिंग के लिए आजमाया गया, बॉलिंग में भी आजमाया गया, मगर वो कुछ खास कर नहीं पाए और अक्षर के ही जैसे रविंद्र जडेजा का टीम में चुना जाना तय है। हालांकि बैकअप के तौर पर जरूर अक्षर पटेल को यहां जगह मिल सकती है, लेकिन खेलने का मौका अक्षर को भी नहीं मिलेगा क्योंकि वहां पर जडेजा पहले से ही मौजूद हैं, जो कि बैट और बॉल के साथ साथ फील्डिंग में भी कमाल दिखाते हैं। लिहाजा अक्षर पटेल सिर्फ बैकअप बनकर ही रह जाएंगे। अब इन 5 नामों के अलावा छठा नाम भी है, वो बहुत बड़ा नाम है, वो भी रडार पर आ गया और वो है उपकप्तान हार्दिक पांड्या। जी हां, नाम जरूर चौंकाने वाला है, लेकिन हार्दिक पांड्या का खेल भी बेहद ज्यादा खराब रहा है और ऊपर से हार्दिक ने अपनी फिटनेस पर खुद ही सवालिया निशान लगा दिया है। हार्दिक पांड्या लंबे समय से ना तो बल्लेबाजी कर पा रहे हैं, ना ही गेंदबाजी में कोई दमखम दिखा रहे हैं। हार्दिक पांड्या ने आईपीएल में रन नहीं बनाए, उसके पहले के मैचों में रन नहीं बनाए, आईपीएल के बाद यहां भी उनका बल्ला खामोशी है, जबकि गेंदबाजी तो वो पूरी स्ट्रेंथ से, ताकत से कर ही नहीं पा रहे। लिहाजा हार्दिक का भी पत्ता टीम इंडिया से साफ हो सकता है। हालांकि हार्दिक स्क्वाड में जरूर रह सकते हैं, लेकिन हाँ, जरूरत पड़ने पर किसी और को खिलाने की जरूरत होने पर हार्दिक पांड्या को टीम से बाहर भी किया जा सकता है। और अगर ऐसा होता है तो फिर उनकी कप्तानी पर भी असर पड़ेगा, जो कि उन्हें फ्यूचर का कप्तान अब तक कहा जा रहा था, उस पर ग्रहण लग सकता है। हार्दिक पांड्या से कप्तानी भी छीनी जा सकती है। तो कुल मिलाकर ये बड़े नाम हमने आपको बताया जो कि वर्ल्ड कप के रेस से बाहर हो गए हैं, दौड़ से बाहर हो गए हैं, टीम से बाहर हो गए हैं। अब आपका इस लिस्ट पर क्या कहना है, इन नामों पर क्या कहना है, आपकी नजर में कौन है सही कौन है गलत, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को अभी शेयर भी करें। क्रिकेट के हर नए अपडेट के लिए GAME OF CRICKET को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि सिर्फ आपको मिले GAME OF CRICKET की हर खबर सबसे पहले।